हे दोस्तों, welcome to study IAS. तो आज की वीडियो में मैं आप सभी के साथ डिस्कस करूंगा Operation Mahila Suraksha के बारे में, जो कि आप कह सकते हैं RPF के द्वारा लाया गया है। इसके बारे में हम देख रहे होंगे कि आखिर RPF ने क्यों लाया इस ऑपरेशन को, इसके अंदर क्या होगा, कैसे बेनिफिट मिलने वाले हैं, क्या करने वाले हैं RPF वाले, रेलवे पुलिस फोर्स क्या करेगी अब। तो हम लोग काफ़ी कुछ यहाँ पे अपनी आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे आपके साथ। ये वीडियो को दोस्तों पूरा देखिएगा क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है और ये ऑपरेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है, ये काफ़ी न्यूज़ में भी रहता है। तो हो सकता है कि शायद आपके एग्जाम में इनडायरेक्टली या डायरेक्टली जो क्वेश्चन हैं यहाँ, ये यहाँ से देखने को मिलें। तो चलिए अब डिस्कस करते हैं बिना टाइम वेस्ट करे। पर उससे पहले बता दूं कि इस बार Unacademy की बहुत अच्छी परफॉर्मेंस रही और काफ़ी सारे टॉपर्स हैं दोस्तों जो दोबारा से हमें Unacademy से देखने को मिले हैं। मेंस का मेंटरशिप प्रोग्राम लाया गया है 2022 वाले बच्चों के लिए, वो जाके एनरोल कर सकते हैं। 20% प्राइस बढ़ जाएंगे 8 जून से, तो जो बच्चे चाहते हैं वो अभी जाइए परचेज़ कीजिए और हमारा कोड यूज़ करके 10% का बेनिफिट लीजिए। 2 साल या फिर अगर उससे ज़्यादा का आप लोग कोई भी यहाँ पे सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आप लोगों को मिलेगा CSE assure. इसका मतलब कि जब तक आपका एग्जाम क्लियर नहीं हो जाता है Unacademy आपके साथ है और study IAS code use करके आप लोग और अच्छा आप कह सकते हैं डिस्काउंट भी अवेल कर पाएंगे। 8 जून और 15 जून से नए बैचेस स्टार्ट हैं सभी आपके 2023 वाले बैच के लिए, तो वहाँ पे भी आप एनरोल कर सकते हैं। आप लोग के लिए डेडिकेटेड डाउट सॉल्विंग सेशन है, इसका बेनिफिट आपको ज़रूर मिलेगा और 0% की EMI भी अवेलेबल है, तो इसका बेनिफिट भी आप ले सकते हैं। अब देखिए अंडर Operation Mahila Suraksha जो Railway Protection Force है, ओके, उन्होंने यहाँ पे अरेस्ट करे हैं 7000 से ज़्यादा लोगों को जो कि अनऑथराइज्ड तरीके से जो रिजर्व्ड वुमेन का coaches है उसमें ट्रैवल कर रहे थे। ये नंबर दोस्तों हमें काफ़ी बड़ा देखने को मिलता है, 7000 से ज़्यादा लोगों को हमने यहाँ पे, हमने नहीं, जो RPF है इसने आप कह सकते हैं अरेस्ट करा है। RPF जो है दोस्तों इन्होंने रेस्क्यू करे हैं गर्ल्स को और विमेन को जो कि आप कह सकते हैं human trafficking के आप कह सकते हैं विक्टिम बन सकते थे। और Operation AAHT है, मैंने इसको भी कवर करा है, तो अगर जिन बच्चों को इसके बारे में जानना है तो वो वीडियो देख सकते हैं Operation AAHT के बारे में, जहां पे मैंने अच्छे से बताया है कि आखिर किस तरीके से जो आप कह सकते हैं ये काम करने वाला है, इसमें किनको बेनिफिट रहेगा। तो ये भी हमें देखने को मिलता है। Operation Mahila Suraksha के बारे में बात करते हैं तो ये एक पूरा पैन इंडिया ड्राइव है जिसे लॉन्च करा है दोस्तों आप कह सकते हैं थर्ड से लेके थर्टी फर्स्ट मई 2022 में, जो इंश्योर करेगा वुमेन्स की सिक्योरिटी को, ओके। और भी दोस्तों काफ़ी सारे ऐसे ऑपरेशन हमें देखने को मिलते हैं। देखिए एक ऑब्जेक्टिव ये रहता है कि हम लोग कैसे जो पैसेंजर की ट्रैवलिंग है, अगर कोई ट्रेन से ट्रैवल करता है तो उसको यहाँ पे सेफ्टी हो, सिक्योरिटी हो, जो लेडी पैसेंजर हैं स्पेशली उनके लिए। और इसीलिए दोस्तों पूरे इंडिया में, पैन इंडिया में ही एक इनिशिएटिव मेरी सहेली करके उसे भी ऑपरेशनल रखा गया है। इंडियन रेलवे जो है दोस्तों उसने लॉन्च करा है मेरी सहेली इनिशिएटिव को, जो कि फोकस करता है कि जितनी सिक्योरिटी है विमेन की अक्रॉस ऑल जोन, जितने जोन है वहाँ पे सेफ्टी देना, सिक्योरिटी देना लेडी पैसेंजर्स को जो ट्रैवल करती हैं ट्रेन से, उनकी एंटायर जर्नी में, मतलब कि जो स्टार्टिंग स्टेशन हो गया वहाँ से लेके डेस्टिनेशन स्टेशन तक, तो हर एक तरीके से आप कह सकते हैं उनकी सुरक्षा का ध्यान रखना मेरी सहेली जो इनिशिएटिव है इसके अंदर किया जाता है। RPF के बारे में बात करते हैं, Railway Protection Force के बारे में। तो ये दोस्तों मैं बता दूं आप लोग को, हमारी आर्मिड फोर्स है जो कि हमारी यूनियन ऑफ इंडिया की आती है। ये सिक्योरिटी फोर्स है under the ownership of Indian Railways और मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के अंदर। अगर हम लोग इस हिस्ट्री के बारे में बात करते हैं तो 1882 में यहाँ पे काफ़ी सारे जो रेलवे कंपनीज है उन्होंने अपॉइंट करे थे अपने खुद के गार्ड जो कि प्रोटेक्शन देते थे रेलवे को, रेलवे प्रॉपर्टी को। इसे यहाँ पे फोर्स डिक्लेयर करा था as a statutory force in the year 1957 को एक एनेक्टमेंट हुआ था दोस्तों पार्लियामेंट का, सब्सिक्वेंटली जहाँ डिक्लेयर करा गया था armed force of the union of India in the year 1985 को। ओके, तो ये आप कह सकते हैं कुछ थोड़ी सी इसकी हिस्ट्री रही है। अगर वहीं बात करते हैं तो RPF के जो रूल्स हैं दोस्तों ये इनेक्ट हुए थे 1959 के अंदर, RPF के रेगुलेशन पब्लिश हुए 1966 में, और सेम ईयर ही दोस्तों यहाँ पे एक आप कह सकते हैं लिमिटेड पावर्स दी, अपेरेंट दिया, प्रोसिक्यूट ऑफेंडर्स इन्वॉल्व रहे थे जितने यहाँ पे रेलवे प्रॉपर्टी के अंदर, उन्होंने यहाँ पे कंफर्म करा अपने फोर्स को by the enacting the railway property act 1966 को। प्राइमरीली दोस्तों जो RPF है ये यहाँ पे इंटरेस्टेड है with the responsibility of safety of railway property, पर इसके काफ़ी सारे प्रोविजंस हैं जो कि हमें यहाँ पे देखने मिले हैं, जो बात करते हैं मेंटेनेंस ऑफ एन इफेक्टिव और डिसिप्लिन्ड फोर्स के बारे में। RPF के रूल्स और रेगुलेशन जो है दोस्तों ये हमें जुडिशली अनसाउंड भी देखने को मिले हैं। RPF एक्ट जो है दोस्तों 1957 उसके हिसाब से यहाँ पे आप कह सकते हैं मॉडिफाई हुआ था। ओके, और वो मॉडिफाई हुआ पार्लियामेंट में इन 1985 में हमारे constitution on maintenance of the force as an armed force of the union के नाम पे। तो ये बातें हैं जो कि हमें हिस्ट्री से पता लगती हैं RPF की। ओके, तो दोस्तों आई होप कि अब जो है आपको जो चीज़ें हैं वो थोड़ी बहुत क्लियर रही होंगी कि आखिर किस तरीके से RPF काम कर रहा है। ओके, और किस तरीके से ये वाला जो आपका जितना इनिशिएटिव है ये काम कर रहा है। आई होप कि आपको जो चीज़ें हैं वो समझ में आई होंगी। शॉर्ट वीडियो थी पर इंपॉर्टेंट थी आप लोग के लिए, इसीलिए आ गई है। आगे और भी ऐसी वीडियोस को देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, जिससे कि हम भी आप लोग के लिए आगे वीडियोस ला सकें और हमें भी मोटिवेशन बना रहे। ओके, टिल देन दोस्तों, take care and have a nice day.